दुनिया के अंदर न जाने कितनी ऐसी रहस्यमयी चीज़ें जिनके बारे में आज तक हम लोग कुछ भी नहीं जान पाए। उन्हीं में से एक सबसे बड़ा सवाल जो आपके दिमाग में आता होगा, क्या मृत्यु के बाद एक माँ अपने बच्चे को सक्सेसफुली जन्म दे सकती है? तो दोस्तों इसका जवाब होता है बिल्कुल हाँ। एक माँ अगर डिलीवरी के दौरान या उससे पहले एक्सपायर हो जाती है और उसका बेबी मैच्योर होता है तो ऐसे में वो हंड्रेड परसेंट अपने बच्चे की मृत्यु के बाद भी डिलीवरी करवा सकती है। मेडिकल टर्म की अगर बात की जाए तो दोस्तों मेडिकल टर्म में इसे coffin birth के नाम से जाना जाता है। जी हाँ दोस्तों, जिसके अंदर अगर कोई भी प्रेग्नेंट महिला एक्सपायर हो जाती है तो उसके एक्सपायर होने के बाद उसकी डेड बॉडी अपने आप बच्चे की डिलीवरी करवाती है, जिसको coffin birth के नाम से जाना जाता है। अब आपके दिमाग में एक सवाल दौड़ रहा होगा, आखिर ये कैसे पॉसिबल है? दुनिया के अंदर इस कंडीशन को माँ की ममता का सबसे बड़ा एग्जाम्पल माना जाता है, लेकिन डॉक्टर्स और साइंटिस्ट का इसके पीछे तर्क होता है, जब भी कोई बंदा एक्सपायर हो जाता है तो एक्सपायर होने के बाद उसकी डेड बॉडी के अंदर गैसों का बनना स्टार्ट हो जाता है। जब वो गैस बॉडी के अंदर बन जाती है तो ऐसे में वो सारे का सारा प्रेशर पेट के ऊपर डालती है और वहीं पर बच्चादानी होती है और जिसका सीधा सीधा प्रेशर बच्चे पर पड़ता है और वो गैसेस बच्चे को बाहर की साइड धकेल देती है, जिसकी वजह से coffin birth होता है। मृत्यु के बाद एक माँ अपने बच्चे को जन्म दे देती है। जी हाँ दोस्तों, ये था आज का हमारा सिंपल सा वीडियो। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा दोस्तों।